कंपनी अकाउंट्स के क्वेश्चन आप लोगों को दिए थे। अभी आज ये दूसरी क्लास है कंपनी अकाउंट्स की, और मैं बार बार बोल रहा हूँ मज़ा तभी आएगा जब शुरू से उसको ख़त्म करते चलोगे। क्लास मिस होगी या घर पे पढ़ोगे नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगी, ध्यान रखना। तो चलो अभी मैं सबसे पहले आप लोगों के डाउट्स लेता हूँ। जो भी डाउट हैं आप चैट करके बता सकते हो। क्वेश्चन नंबर एट और नाइन, क्वेश्चन नंबर एट और नाइन। यार देखो, पहले मैं ना एक बार एंट्री की बात करता हूँ। आप सब लोगों ने एंट्रीज तो याद कर ली होंगी ना। एट्थ और नाइन्थ क्वेश्चन मैं करा देता हूँ, कोई बड़ी बात नहीं है। एट्थ और नाइन्थ मैं कराऊंगा, लेकिन जर्नल एंट्रीज की बात करें तो एंट्रीज तो सब लोगों ने याद कर ली ना। वेरी गुड। देखो एक बार मैं रिवीजन करता हूँ आप लोगों के लिए, फिर क्वेश्चन पे चलेंगे। पहले हम रिवीजन कर लेते हैं जर्नल एंट्री का। मैंने कहा था कि कंपनी पब्लिक से पैसा मंगाती है बिजनेस करने के लिए। कंपनी पब्लिक से पैसा बिजनेस करने के लिए मंगाती है, और एक शेयर की जो वैल्यू होती है उसको हम लोग बोलते हैं फेस वैल्यू। एक शेयर की जो कीमत है उसको बोलते हैं फेस वैल्यू। अब जनरल एंट्री की बात करें, मान लेते हैं चार किस्त है, एप्लीकेशन है तीन रुपए की, अलॉटमेंट है चार रुपए की, फर्स्ट कॉल है एक रुपए की, और जो फाइनल कॉल है वो कितने की होगी मुझे बताओ। टोटल वैल्यू दस है तो फाइनल कॉल कितने की होगी? चार तीन सात एक आठ दो दस। तो एप्लीकेशन की दो एंट्री होंगी। एंट्री मैं आपको लास्ट क्लास में करा चुका हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए उसमें। एप्लीकेशन की दो एंट्री, पहली bank account debit to share application, दूसरी share application account debit to share capital. Bank to application, application to capital. मान लेते हैं शेयर है हजार, तो हजार इंटू तीन, तीन हजार, तीन हजार, तीन हजार, तीन हजार। क्लियर है? अब अलॉटमेंट की दो एंट्री होगी। अलॉटमेंट की ड्यू की एंट्री क्या होगी? Share allotment account debit to share capital, और अगली एंट्री होगी bank account debit to share allotment. हजार शेयर है, अलॉटमेंट चार रुपए की, तो चार हजार, चार हजार, चार हजार, चार हजार, चार हजार मंगवाया गया, चार हजार रुपए आ भी गया। फर्स्ट कॉल की एंट्री की बात करें, फर्स्ट कॉल में भी दो एंट्री है। फर्स्ट कॉल में दो एंट्री। फर्स्ट कॉल की पहली एंट्री क्या होगी? Share first call to share capital, और फिर दूसरी entry bank account debit to share first call. Clear cut entry याद हो जानी चाहिए आपको। दस बार याद करो, बीस बार, पर ऐसे याद हो कि एक ही सांस में सारी एंट्री बोल सको। हजार इंटू एक, एक हजार, एक हजार, एक हजार, एक हजार। ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ, देखो अगर आपको ये हमारे मतलब कि ब्रेन में ऐसा ही होता है, अगर आप लोगों को एंट्री अच्छे से याद है, एंट्री में अगर आप परफेक्ट हो जर्नल एंट्रीज में, तो आपका दिमाग एंट्री की तरफ जोर नहीं डालेगा। फिर जब मैं कोई नया कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा आपका दिमाग वहां जोर डालेगा। अगर एंट्री में ही आप कमजोर हो तो दिमाग एंट्री को ही सोचता रहेगा, नया कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा। इसीलिए आपको एक दिन का टाइम सुबह शाम तक या आठ एंट्री बहुत है याद करने के लिए। फाइनल कॉल की एंट्री क्या होगी? Share final call to share capital और bank account debit to bank account debit to share final call. तो हज़ार इंटू दो, दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार। तो ये आठ जर्नल एंट्री बेसिकली मैंने आपको कराया था लास्ट क्लास में, और हमने कुछ खास नहीं किया इसमें। देखो वन से फोर तक अभी करना नहीं है आपको, ध्यान रखना। क्वेश्चन की शुरुआत फाइव से ही होगी, वन से फोर नहीं करना, आगे मैं सिखाऊंगा आपको वन से फोर। तो अभी वन से फोर नहीं करना, आपको यहीं तक करना है फिलहाल। चलो तो अब हम स्टार्ट करते हैं आपका एट्थ क्वेश्चन। एक बार चलो, अच्छा ऑथराइज शेयर कैपिटल क्या होता है, फटाफट रिवीजन। ऑथराइज शेयर कैपिटल, एक कंपनी लाइफ टाइम में पब्लिक से कितना पैसा मंगा सकती है, वो ऑथराइज शेयर कैपिटल है। इश्यूड शेयर कैपिटल कि इस साल आपने कितने शेयर इशू किए, इस साल आपने कितने शेयर इशू किए, वो क्लास हो गया आपका इशूड शेयर कैपिटल। अगला है सब्सक्राइब शेयर कैपिटल। सब्सक्राइब का मतलब क्या है, कितना पैसा पब्लिक से मंगवा लिया गया है, that is called subscribed share capital. Sorry sorry कितना पब्लिक ने मतलब कि एप्लीकेशन दिया है, पब्लिक ने कितने शेयर को खरीदने की मांग की है, सब्सक्राइब शेयर। जैसे आप देखते हो ना टाटा स्काई वगैरह में आपके घर पे वो होगा डिश टीवी वगैरह, तो उसमें कहता है कि चैनल को सब्सक्राइब करें या फिर सब्सक्राइब करने के लिए एक बटन दबाएं, दो बटन दबाएं, तो यानी कि आपसे एप्लीकेशन मांगी जा रही है। सब्सक्राइब मतलब कितने लोगों ने अप्लाई किया, कॉल्ड अप कितना पैसा मंगवाया, और पेड अप का मतलब क्या है, कितना पैसा पेड हो गया, पब्लिक से कितना पैसा आ गया। तो क्वेश्चन नंबर एट सब लोग चेक करो, जिनका डाउट है वो भी, जिनका नहीं है वो भी। मैरीगोल्ड लिमिटेड है, ऑथराइज शेयर कैपिटल है तीन लाख रुपए। आपको क्वेश्चन बहुत ढंग से पढ़ना है, ये रुपीस दिया गया है, ये तीन लाख रुपए है, जिसमें ये कह रहे हैं तीस हजार शेयर हम इशू करेंगे सौ का एक, तीस हजार शेयर सौ का एक, जो किसको ऑफर किया रहा है, पब्लिक को। एप्लीकेशन पे तीस रुपए है, चालीस रुपए अलॉटमेंट पे और बचा कुचा फाइनल कॉल पे। तो मुझे बताओ जरा, कंपनी कितने शेयर इशू कर रही है, तीन हजार शेयर। मैं सॉल्यूशन ऐसे लिखता हूँ, देखो कंपनी कितने हजार शेयर इशू कर रही है, तीन हजार शेयर। एक की कितनी कीमत है, हंड्रेड है, ठीक है। एप्लीकेशन पे कितना पैसा मांग रहे हैं, तीस रुपए। अलॉटमेंट पे कितना पैसा मांग रहे हैं, चालीस रुपए। तो मुझे बताओ आप फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे वो कितना मांगेंगे। टोटल अमाउंट हंड्रेड है, टोटल अमाउंट हंड्रेड है, चालीस प्लस तीस सत्तर हो गया, तो ये बैलेंस कितना आएगा, तीस। तो यार अब इस क्वेश्चन में क्या मतलब प्रॉब्लम तो कुछ होनी नहीं चाहिए इस क्वेश्चन में।
तो एप्लीकेशन की दो एंट्री होगी, पहले एंट्री क्या करोगे आप, और आप हमेशा फॉर्मेट बना के करोगे, ध्यान रखना। Bank account debit to share application account, तीन हज़ार इंटू तीस, तीन हज़ार इंटू तीस कितना बनेगा बताओ जरा, three thousand into thirty, ninety thousand, तो ये आ गया आपका नाइन्टी थाउजेंड। आप जर्नल के फॉर्मेट में करोगे, काफ़ी बच्चों ने बहुत सुंदर तरीके से बनाया था, ऐसा पेपर में करोगे ना एग्जामिनर आपको खुश होकर नंबर देगा, तो कोई मतलब ही नहीं उसमें कम नंबर आने का। अगले एंट्री क्या होगा, share application account debit to share capital, अगर इक्विटी है तो इक्विटी लगा दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नब्बे हज़ार, नब्बे हज़ार, एप्लीकेशन की दो एंट्री हो गई। अब अलॉटमेंट की दो एंट्री पास करते हैं। सिर्फ एंट्री की प्रैक्टिस है यार, सारे क्वेश्चन मुझसे कराओगे तो आप ही का नुकसान है, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, मैं एक एक क्वेश्चन करा सकता हूँ, पर जो काम दस दिन में होना है वो काम बीस दिन में होगा, फिर ये आप ही का नुकसान होगा, ध्यान रखना। इसीलिए होमवर्क डिस्कस करके कर लिया करो, नहीं तो अगर मैं सौ क्वेश्चन खुद कराने लगूँ तो आप लगा लो हिसाब समय कितना लगेगा। Share allotment account debit to share capital. अब देखो ये कितना सिंपल क्वेश्चन है, इसमें कुछ है भी नहीं, ये मुझसे करवा रहे हो आप। चालीस इंटू तीन, एक लाख बीस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार। Next entry, bank account debit to share allotment account. अब आते हैं फर्स्ट एंड फाइनल कॉल की entry, share first and final call to share capital. कितने हज़ार शेयर हैं? तीन हज़ार, ये तीस का है, तीन हज़ार इंटू तीस नब्बे, नब्बे हज़ार, नब्बे हज़ार। पैसा बैंक में आएगा, bank account debit to share first and final call, ninety ninety, done. देख लो भाई, ये क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन एट कंप्लीट हो गया। चलो नाइन्थ क्वेश्चन मैंने कल समझाया भी था आपको, नाइन्थ क्वेश्चन में क्या है एक बार देख लो। एट्थ क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लो, नहीं तो फटाफट लिख लो जल्दी से। मैं चाहता हूँ जल्दी जल्दी हमारा काम खत्म हो जाए, तो होमवर्क घर पे करा करो ताकि सिलेबस जल्दी खत्म हो। ये बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन पेपर में नहीं आते, ध्यान रखना, लेकिन आगे के लिए ये बहुत ज़रूरी है, इसको बिना पढ़े हम आगे नहीं जा सकते। नाइन्थ क्वेश्चन, चलो सब लोग जरा चेक करो क्या लिखा है ninth question. Modern marble limited है, इनकी ऑथराइज कैपिटल है दस लाख रुपए, यानी लाइफ टाइम में ये पब्लिक से दस लाख रुपए ले सकते हैं। डिवाइडेड इनटू, कह रहे हैं कि जो दस लाख रुपए लेंगे वो कैसे लेंगे, साढ़े सात हजार तो इक्विटी शेयर इशू करेंगे सौ का एक, और ढाई हजार प्रेफरेंस शेयर इशू करेंगे सौ का एक। ध्यान से देखो, साढ़े सात हजार तो वो इक्विटी शेयर इशू करेंगे, ठीक है, Hundred each. Share दो टाइप के होते हैं, इक्विटी और प्रेफरेंस। इक्विटी वाले ही एक्चुअल में ओनर कहलाते हैं, प्रेफरेंस वाले जो होते हैं ना वो आउटसाइडर की तरह होते हैं। उनको प्रॉफिट का फिक्स परसेंट चाहिए ही चाहिए, प्रॉफिट का फिक्स परसेंट उनको चाहिए ही चाहिए प्रेफरेंस शेयर्स को। लेकिन इक्विटी वाले ऐसा नहीं है, कंपनी अच्छा कमाएगी तो ये अच्छा लेंगे, खराब कमाएगी खराब लेंगे, तो ये मालिक की तरह हैं। लेकिन प्रेफरेंस वाले ऐसे नहीं है, उनको फिक्स है भैया, उनको इतना चाहिए ही चाहिए प्रेफरेंस शेयर वालों को। तो ये इतने equity share company life time में इशू कर सकती है और इतने preference share company life time में इशू कर सकती है। आगे देखते हैं क्या लिखा है। फिलहाल, फिलहाल हजार इक्विटी शेयर और 509% प्रेफरेंस शेयर। इस 9% का कुछ नहीं करना है। 9% का मतलब क्या होता है, इनको जो डिविडेंड मिलेगा वो 9% मिलेगा, ठीक है। तो 1000 इक्विटी शेयर और 500 प्रेफरेंस शेयर पब्लिक को इशू करेंगे। अभी इन्होंने डिसाइड किया कि 1000 इक्विटी और 500 प्रेफरेंस पब्लिक को इशू करेंगे, ठीक है। 1000 तो ये इक्विटी इशू करेंगे, ये लाइफ टाइम में इशू कर सकते हैं। फिलहाल 1000 इक्विटी शेयर्स और 500 प्रेफरेंस शेयर्स लाइफ टाइम में ये इशू कर सकते हैं। 1000 इक्विटी और 500 प्रेफरेंस ये लाइफ टाइम में इशू कर सकते हैं, ठीक है। 1000 इक्विटी शेयर और 500 preference shares. Equity shares payable rupees ten application, application पे दस रुपये है, अलॉटमेंट पे चालीस रुपये है, बैलेंस जो है वो पच्चीस पच्चीस है, फर्स्ट कॉल और फाइनल कॉल। एप्लीकेशन पे दस, अलॉटमेंट पे चालीस। इक्विटी शेयर की बात चल रही है, ठीक है, कि हम एप्लीकेशन पे जो लेंगे वो दस रुपये लेंगे, अलॉटमेंट पे चालीस रुपये और जो बचा पचास। देखो दिमाग में ये बात तो आ जानी चाहिए आपके कि सर चालीस प्लस दस पचास हो गया, तो अभी पचास और बचा है, तो उस पचास को पच्चीस पच्चीस लेंगे, पच्चीस लेंगे फर्स्ट कॉल पे और पच्चीस लेंगे सेकंड एंड फाइनल कॉल पे, ठीक है। तो ये हो गया सौ रुपये। आगे पढ़ते हैं क्या लिखा है। देखो इसमें क्या है स्टूडेंट्स कि आपको ना लाइन को पढ़ के समझ में आना चाहिए, क्योंकि आप इस चैप्टर में जितने भी क्वेश्चन देखोगे ना सब एक पैराग्राफ के फॉर्म में होगा। अगर आप पैराग्राफ को पढ़ के समझ ही नहीं पाओगे तो कैसे बात चलेगी। और इस चैप्टर को इमेजिनेशन लेके चलना है, तभी मैंने इसको कल की एक घंटे, कल की समझ लो लगभग डेढ़ घंटे की क्लास में मैंने सिर्फ आपको बेसिक समझाया, क्या है कंपनी, कैसे काम होता है, इतना सब कुछ क्यों भाषण दे रहा था मैं। मैं सीधे आपको बताता ये एंट्री याद कर लो, सवाल बना लो, लेकिन नहीं, तब आपको आगे प्रॉब्लम आती। तो जो बच्चा बिल्कुल अच्छे से पढ़ रहा है, यकीन मानो, जब मेरे स्टूडेंट, मैं जब तीन चार साल पहले की बता रहा हूँ, जब मेरी क्लास में लाइव क्लासेस में बच्चे कंपार्टमेंट आते थे, जो मैं क्लास कोचिंग सेंटर में पढ़ाता था, तो मैं उनको कंपार्टमेंट में सिर्फ इस किताब की बहुत अच्छे से तैयारी कराता था। तो यानी कि ये जो बुक है ना, ये बहुत बेस्ट है आप लोगों के लिए, इसमें स्कोरिंग कर सकते हो आप, और किताब में सबसे, आप पेपर में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसी के मिलेंगे आपको, शेयर वगैरह के।
तो लापरवाही नहीं करो, अच्छे से एक चीज़ समझ के करो। दिक्कत आती है तो क्लास के बाद कॉल करके व्हाट्सएप पे ग्रुप में आप लोग पूछ लिया करो। प्रेफरेंस शेयर एप्लीकेशन 25 है, 25 अलॉटमेंट है, 50 फर्स्ट एंड फाइनल कॉल है, ठीक है। एप्लीकेशन पे है 25, अलॉटमेंट पे है 50 और फर्स्ट एंड फाइनल पे है 25। ये हो गया, ठीक है। एक सेकंड देख लेते हैं क्या था एक्चुअली में। अच्छा नहीं नहीं, अलॉटमेंट पे 25 है और 50 जो है वो फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे है, तो हमने यहाँ पे मिस्टेक कर दी। इसको 25 करना है, इसको 50 करना है, ठीक है। ये 25 है और ये 50 है, हो गया। सो तो बस अब आपको एंट्री करनी है, इसमें क्यों 10 मिनट वेस्ट करवाओगे, एंट्री अपने आप कर लेना। मैं आपको एक एंट्री करके दे रहा हूँ, बाकी सब एंट्री अपने आप कर लेना। ध्यान रखना एंट्री 1000 से होगी, 7500 और 25 से मत कर देना एंट्री, वो लाइफ टाइम में पब्लिक से ले सकते हैं। फिलहाल कंपनी ने कितना इशू किया है बताओ जरा, 1000, और ये प्रेफरेंस शेयर 500। तो पहली एंट्री क्या होगी बताओ जरा, पहली एंट्री होगी bank account debit to equity share application account. Class कितने शेयर हैं बताओ जरा, 1000 शेयर। एप्लीकेशन मनी कितने की है, 10 रुपए की, तो 1000 शेयर हैं और 10 के भाव से पैसे वो देंगे हमको 10,000, 10,000। जर्नल के फॉर्मेट में ही करना घर पे। अगली entry equity share application account debit to equity share capital. आप क्या कर रहे हो, हर एंट्री से पहले बस इक्विटी लगा दे रहे हो। प्रेफरेंस में आप हर एंट्री से पहले प्रेफरेंस लगा दोगे। तो जिनका डाउट था वो मुझे बताओ फटाफट, अब डाउट क्लियर हुआ आप लोगों का? Bank account debit to 9% preference share application account, ठीक है। और अगली एंट्री क्या होगी, 9% preference share application to 9% preference share capital. कितने शेयर है प्रेफरेंस शेयर, 500। एप्लीकेशन कितने की, 25। तो 500 शेयर्स हैं और हर शेयर का पैसा 25 रुपए है एप्लीकेशन पे, तो पैसा कितना आएगा, 12,500, 12,500, 12,000। इसी तरीके से अलॉटमेंट की एंट्री पास करोगे, फर्स्ट कॉल की एंट्री पास करोगे, कर लोगे अपना आप क्लास या मैं कराऊं बताओ फटाफट। वेरी गुड, ठीक है। एक साथ, एक साथ कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, आप एक साथ भी कर सकते हो। इन दोनों को ना आप एक साथ भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं तो आपको सिंपल तरीके से समझा रहा हूँ कल से, तो मैंने अपने हिसाब से कराया, आप एक साथ कर सकते हो। सब लोगों का हो गया, वेरी गुड क्लास। अब हम चलते हैं नेक्स्ट।
चलो आगे चलते हैं अब हम। चलो नया कॉन्सेप्ट आ जाओ, नए कॉन्सेप्ट पे आते हैं। अभी तक मेरे को ये लग रहा है कि आप लोगों को जो जर्नल एंट्रीज हैं, कंपनी किस तरीके से इशू करती है और बेसिक क्या-क्या चीज़ें हैं, वो आपको क्लियर हो गई। अच्छा, एक बच्चे ने कैश बुक पूछा है तो मैं आपको दिखाता हूँ कैश बुक कैसे बनाते हैं। सुनो जरा सब लोग, क्वेश्चन नंबर एट सब लोग जरा देखो पहले। क्वेश्चन नंबर एट सब लोग चेक करो, नंबरिंग वाइज नाइन परसेंट लिखना जरूरी। देखो अब मैं इसका क्या आंसर दूं, नाम है तो आप लिख लेना, अगर भूल भी गए बाई चांस तो दिक्कत नहीं आएगी, बट आप लिखना। टीचर के ना मूड का कुछ नहीं पता, कोई कोई छोटी सी चीज़ का बतंगड़ बना देता है टीचर, और कोई कोई चीज़ें टीचर होते हैं बड़ी बड़ी बातों को भी लाइटली ले लेता है। तो मैं तो यही कहूँगा कि लिखो आप, ठीक है। चलो सॉल्यूशन नंबर एट की एट हमने देखो, ये सॉल्यूशन नंबर एट आपके सामने है। एक बच्चा कैश बुक पूछ रहा है तो मैं आपको सिखा देता हूँ कैश बुक कैसे बनाते हैं, आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। अब कैश बुक देखो कैसे बनाना है। कैश बुक आपने कभी इलेवेंथ क्लास में कैश बुक बना रखा होगा, बहुत ही ईजी है, समझ लो, करना कुछ नहीं है, सिर्फ आपको क्या करना है सुनो। आपने कभी इलेवेंथ क्लास में कैश बुक बनाया होगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। मैं यहाँ लिख रहा हूँ कैश बुक, और ये कौन सा कॉलम है ध्यान रखना, बैंक कॉलम। आप लोगों ने मे बी पढ़ रखा होगा कि कैश बुक के दो कॉलम होते हैं, कैश कॉलम और बैंक कॉलम। लेकिन यहाँ पे जो सारा का सारा है वो बैंक कॉलम में आएगा। सुनना बात को, जितनी भी बैंक वाली एंट्री है, जितनी भी बैंक वाली एंट्री है, उन एंट्री की लेजर पोस्टिंग होगी, ध्यान रखना, लेजर पोस्टिंग कैसे, बैंक में टू शेयर एप्लीकेशन, तो लिख दो बैंक में टू शेयर एप्लीकेशन। जो शुरू से पढ़ रहे हो मेरे पास उन सबको पता ही होगा कि जर्नल से लेजर और लेजर से जर्नल हम कैसे बनाते हैं। तो bank to share application, bank में टू शेयर एप्लीकेशन, फिर ये बैंक में टू शेयर अलॉटमेंट, फिर ये बैंक में to share first and final call. बस यही तो है, हो गया कैश बुक। लो आ गया तीन लाख। क्या मुश्किल है कैश बुक बताओ, बाय बैलेंस सीडी। तो जितना पैसा आएगा वो सब डेबिट में एक एक करके किस्तों के नाम लिख के दिखा देना, हो गया कैश बुक। उम्मीद है कैश बुक आपका क्लियर हो गया होगा। पेपर में बहुत कम चांस होते हैं कैश बुक के पूछे जाने के, लेकिन मैंने करा दिया क्लास। तो अगर आप जर्नल एंट्री की बात करें, अगर हम जर्नल एंट्री की बात करें तो जर्नल एंट्री से ही इसकी क्या कर देनी है आपको, पोस्टिंग कर देनी है। जर्नल एंट्री से ही आपको क्या करना है, इसको पोस्ट कर देना है। ये आपका बन जाएगा पूरा कैश बुक। चलो खैर कैश बुक तो आप लोगों का क्लियर हो गया सबका। अब हम चलते हैं नेक्स्ट। सारा का सारा ट्रांजैक्शन जो है ना वो यहीं पे आएगा बैंक में, डेबिट साइड सारा ट्रांजैक्शन जो भी हुआ है। चलो नेक्स्ट हेडिंग क्लास डालते हैं सब लोग। अगला, अगली हेडिंग चलो, कल की क्लास तो चलो खत्म, अब आगे की बात करते हैं। Next heading, condition of issue of shares. एक चीज ध्यान रखना, जो कंपनीज हैं उस पे एक्ट लगता है, कंपनीज एक्ट 2013। कंपनी के ऊपर जो रूल लगता है ना क्लास, जो एक्ट लगता है वो कंपनीज एक्ट का लगता है 2013। वैसे तो कंपनी एक्ट 1956 का है, कंपनीज का जो एक्ट है वो 1956 का है, लेकिन 2013 में इसमें कुछ अमेंडमेंट आया। जैसे अभी देखो, देखते हो ना न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है 2020, तो उसी तरीके से वो पुराना भी है, 86 का भी है। तो सिमिलरली कंपनीज एक्ट 1956 का है, लेकिन 2013 में कुछ रूल आए, नए बदलाव आए, आपकी बैलेंस शीट पूरी चेंज हो गई और हम उसके हिसाब से ही पढ़ाई करेंगे। तो शेयर को इशू करने की दो कंडीशन है, पहले तीन कंडीशन होती थी, पहले तीन कंडीशन होती थी, अब दो कंडीशन है। शेयर इशू हो सकता है एट पार पे और एट प्रीमियम पे। शेयर पार पे भी इशू हो सकता है और शेयर प्रीमियम पे भी इशू हो सकता है। पार का मतलब क्या होता है क्लास, अगर किसी शेयर की फेस वैल्यू दस रुपए है तो कंपनी उसको इशू भी दस रुपए में करेगा। शेयर की फेस वैल्यू अगर दस रुपए में, दस रुपए का है तो कंपनी इशू भी दस रुपए में करेगा। नहीं, लमसम की बात नहीं कर रहा मैं, लमसम का मतलब इकट्ठे लेगा। यहाँ पार का मतलब क्या है, जितने का है उतने का ही इशू करेंगे। प्रीमियम का मतलब क्या है कि कंपनी के फेस वैल्यू जो है शेयर की वो दस रुपए है, लेकिन इशू दस से ज्यादा में हो रहा है। फेस वैल्यू कंपनी की दस रुपए है लेकिन इशू दस से ज्यादा में हो रहा है, दस से ज्यादा में। डिस्काउंट क्लास हट गया है, डिस्काउंट नहीं है, शेयर को डिस्काउंट में इशू नहीं कर सकते। हमारा कंपनीज एक्ट 2013 हमको अलाउ नहीं करता कि हम शेयर को डिस्काउंट में इशू करें। डिस्काउंट का मतलब यह है कि पब्लिक का पागल बनाया जा रहा है, पब्लिक को सस्ते में शेयर दिया जा रहा है, उनसे बोला जा रहा है हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करो, कल को कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएगी, कंपनी डूब जाएगी कल को, और पब्लिक का पैसा डूब जाएगा। तो ये डिस्काउंट का लालच जो है वो आप नहीं दे सकते, तो आप शेयर को डिस्काउंट में इशू नहीं कर सकते। तो शेयर पार पे भी इशू हो सकता है, प्रीमियम पे भी। पार का मतलब है फेस वैल्यू दस और इशू भी दस में हो रहा है, लेकिन प्रीमियम का मतलब है फेस वैल्यू दस है लेकिन इशू दस से ज़्यादा प्राइस में हो रहा है। तो दस से ज़्यादा प्राइस में अगर इशू हो रहा है, इसका मतलब वो इशू प्रीमियम पे हो रहा है, चाहे वो ग्यारह हो, चाहे बारह हो, चाहे पंद्रह हो, वो इशू प्रीमियम पे हो रहा है। तो अब ये ध्यान रखना, इस दस रुपए को तो हम क्या बोलते हैं बताओ जरा, फेस वैल्यू। इस दो रुपए को हम नाम देते हैं सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व। शॉर्ट में क्या बोलते हो आप लोग, एसपीआर। सर इसे सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व क्यों कहते हैं? क्योंकि जो पब्लिक से आपने दो रुपए फालतू लिया है एक शेयर का, फालतू क्यों लिया? आपकी कंपनी का नाम अच्छा है, जैसे आपकी ज़मीन है कहीं, अगर ज़मीन के आसपास डेवलपमेंट है, स्कूल हॉस्पिटल कॉलेज है, मेन रोड है, रास्ता है, तो आप उसका ज़्यादा पैसा चार्ज करोगे। आपकी ज़मीन आपने कभी एक लाख में खरीदी होगी तो आप दस लाख लोगे। तो उसी तरीके से कंपनी के शेयर्स की कीमत बढ़ा के ली जाती है जब कंपनी इशू किसमें करता है, प्रीमियम पे। तो सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व मतलब कि एक्स्ट्रा पैसा जो लिया है, और सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व जो है वो कंपनी किसी भी काम में पैसा इस्तेमाल नहीं कर सकती, ये पैसा कुछ खास कामों में ही इस्तेमाल होता है। मतलब जो पब्लिक से आपने ये दो रुपये फालतू लिया है पर शेयर का, इसको ये नहीं कि आप बिल्डिंग खरीद लो, मशीन खरीद लो, स्टॉक खरीद लो, सैलरी दे दो एम्प्लॉय की, रेंट दे दो, ऐसा नहीं चलेगा। इसके कुछ खास काम है, वो पब्लिक की, पब्लिक मतलब शेयर होल्डर, शेयर होल्डर की भलाई के लिए ही आप लगाओगे। शेयर होल्डर कौन होता है स्टूडेंट्स? जिन लोगों ने कंपनी के शेयर खरीदे हैं, जिन लोगों ने कंपनी के शेयर खरीदे हैं वो लोग कौन होते हैं? शेयर होल्डर्स, ठीक है। जिन्होंने कंपनी के शेयर खरीदे हैं वो लोग होते हैं शेयर होल्डर्स। और ये जो बारह रुपए है इसको बोलते हैं इशूइंग प्राइस। अच्छे से समझना, पूरा कॉन्सेप्ट धीरे धीरे समझ आएगा। तीन चार क्लास निकल जाएंगे ना इसकी तो आप समझ लो एक्सपर्ट बन जाओगे कंपनीज में। तो बारह में इशू किया है, दस प्लस दो, तो दो रुपये जो है वो सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व है, दस रुपये जो है वो फेस वैल्यू है, और बारह रुपये जो है वो इशूइंग प्राइस है। तो यानी कंपनी दो रुपये जो है वो एक्स्ट्रा ले रही है किसके नाम का? प्रीमियम के नाम का। प्रीमियम क्यों? क्योंकि कंपनी के पास अच्छा रिजर्व है, आप महंगा लेने के बाद भी फायदे में हो, इसीलिए कंपनी ले रही है। अगर आपको इंटरेस्ट है तो खरीदो, नहीं है तो मत खरीदो। प्राइस लेकिन ये शेयर का फिक्स है। चलो अब आगे चलते हैं। अब इसकी जर्नल एंट्री तो हमने कर ली, याद है कल हमने जितने भी क्वेश्चन बनाए फाइव सिक्स सेवन, इवन आज जो बनाया एट और नाइन, वो इसके बेस थे, दस का दस में इश्यू हो रहा है। लेकिन अगर प्रीमियम पे बेस्ड है तो मुझे बताओ प्रीमियम कंपनी के लिए घाटा है या फायदा है?
प्रीमियम कंपनी के लिए फ़ायदा है और जो चीज़ फ़ायदा होता है उसको हम कहाँ दिखाते हैं? क्रेडिट। प्रीमियम कंपनी के लिए फ़ायदा है और प्रीमियम को हम कहाँ दिखाएंगे? क्रेडिट में। प्रीमियम कंपनी के लिए फ़ायदा है, ध्यान रखना, और प्रीमियम कहाँ दिखाएंगे? क्रेडिट। क्लियर है यहाँ तक? अब सुनो जरा अच्छे से, अब अच्छे से समझना। अब मैं एक एग्जांपल लेके इसकी एंट्री पास कराता हूँ, आप समझना। एप्लीकेशन है चार रुपए की और अलॉटमेंट है चार रुपए की, फर्स्ट कॉल है चार रुपए की, टोटल कितना हो गया? बारह। बारह मतलब दस प्लस दो। क्वेश्चन कह रहा है कि कंपनी के शेयर की फेस वैल्यू जो है वो दस रुपए है और दो रुपए प्रीमियम है। लेकिन सर ये दो रुपए जो एक्स्ट्रा लेंगे ये कौन सी किस्त में लेंगे? ये जो दो रुपए हम एक्स्ट्रा लेंगे पब्लिक से, ये कौन सी किस्त में लेंगे? तो ऐसा तो क्वेश्चन में कहीं लिखा ही नहीं है कि इसको कौन सी किस्त में लेंगे। जब क्लास क्वेश्चन में कहीं नहीं लिखा होता कि कौन सी किस्त में लेंगे तो हम मानेंगे ये अलॉटमेंट पे है। अलॉटमेंट पे प्रीमियम कितने रुपए का है? दो रुपए का। वेरी गुड। तो अलॉटमेंट पे प्रीमियम दो रुपए का। अब मुझे एक बात बताओ, आपकी अल-, थोड़ा दिमाग लगाना, बहुत ही अगर आप बेस अच्छे डेवलप करें क्लास बिल्कुल इंटरेस्ट आएगा आपको, खुद ही बनाओगे सवाल मेरे बिना बोले ही। अलॉटमेंट की किस्त कितने रुपए की है मुझे बताओ जरा। अलॉटमेंट की किस्त है चार रुपए की, जिसके अंदर प्रीमियम कितने रुपए है? दो रुपए। तो फेस वैल्यू कितनी होगी? ऑब्वियस है दो रुपए होगी। अब इस चार को बोलेंगे इशूइंग प्राइस, ये दो हो गया फेस वैल्यू और ये दो हो गया एसपीआर। एसपीआर मतलब सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व। क्लियर है यहाँ तक? तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अलॉटमेंट को अगर कुछ ना लिखा हो, अगर कुछ ना लिखा हो तो हम ये मानेंगे कि प्रीमियम कहाँ पे है? अलॉटमेंट पे। और अलॉटमेंट जो है वो चार रुपए की है, फेस वैल्यू दो और प्रीमियम दो, टोटल कितना हो गया ये? चार रुपए। क्लियर है? चलो अब हम एंट्री पास करते हैं। चलो मैं मान लेता हूँ क्वेश्चन में हजार शेयर है। कितने शेयर है बताओ जरा। कंपनी हजार शेयर इशू करती है, एक, एक की शेयर दस है और ट्वेंटी परसेंट प्रीमियम है। क्लास दस का ट्वेंटी परसेंट कितना होता है? दस का ट्वेंटी परसेंट होता है दो रुपए। तो यानी ये शेयर इशू किस पे हो रहा है? बारह रुपए में, दस प्लस दो, बारह में चार रुपए एप्लीकेशन है, अलॉटमेंट में चार है और फर्स्ट कॉल चार। क्वेश्चन अगर आपसे कुछ नहीं कहता तो हम मानेंगे कि प्रीमियम कहाँ पे है? अलॉटमेंट पे। ठीक है, नहीं अगर क्वेश्चन साइलेंट है ना तो आप अलॉटमेंट पे ही मानोगे, ये जरूरी है। क्यों? क्योंकि सब बच्चे एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं तो आप अलग थोड़ी चले जाओगे। तो ये एक अजम्पशन है, जब क्वेश्चन कुछ नहीं कह रहा तो हम ये मानेंगे कि अलॉटमेंट पे ही जो है वो प्रीमियम है। ओके चलो एंट्री मेरे साथ साथ कराओ। पहली एंट्री घर पे लाइन खींच के नरेशन बना के एंट्री करना। पहली entry bank to share application, हजार इंटू चार, हजार शेयर है, एप्लीकेशन चार रुपए की है, हजार शेयर है, एप्लीकेशन चार रुपए। कॉपी में लिखते चले जाना, खाली बैठना किसी को नहीं है, लेटना किसी को नहीं है। सीरियस हो तो आराम से पढ़ते जाओ।
पहली एंट्री बैंक टू एप्लीकेशन, दूसरी एंट्री एप्लीकेशन टू कैपिटल, चार हज़ार चार हज़ार। क्लियर है यहाँ तक? अब अलॉटमेंट की एंट्री पास करते हैं। Share allotment account debit to share capital account, ठीक है, टू एस पी आर, यहीं पे बदलाव है, ध्यान रखना। पहली चीज, पहली चीज प्रीमियम हमेशा क्रेडिट होगा, पहला रूल, प्रीमियम हमेशा क्रेडिट होगा, यानी कि वो किस साइड आएगा, क्रेडिट साइड आएगा। प्रीमियम जो है वो हमेशा क्रेडिट होगा, वो क्रेडिट साइड आएगा। और दूसरी बात, वो ड्यू की एंट्री में आएगा। किसकी एंट्री में? ड्यू की। देखो दो एंट्री होती है हर इंस्टॉलमेंट की, एक बैंक वाली, बैंक वाली मतलब पैसा मिलने वाली एंट्री, बैंक वाली मतलब पैसा मिलने वाली एंट्री, और दूसरी एंट्री पैसा मंगवाने की एंट्री। तो जो बैंक वाली एंट्री होती है उसमें तो बैंक लिखा रहता है, उसमें पैसा मिलता है, रिसीव की एंट्री, और एक होता है पैसा मंगवाने की एंट्री। तो जब हम अलॉटमेंट की किस्त मंगवाएँगे, जब हम अलॉटमेंट की किस्त मंगवाएँगे पब्लिक से, तो उसमें बोलेंगे भाई देखो अलॉटमेंट आपकी चार रुपए की है, जिसमें से फेस वैल्यू जो है वो दो रुपए की है और प्रीमियम जो है वो दो रुपए का। आगे बात समझ, एक आप लिख लो सर्कल में अच्छे से, हिंदी में लिख देता हूं, आप हमेशा ध्यान रखना, शेयर कैपिटल में हमेशा हमेशा फेस वैल्यू ही आता है, ध्यान रखना। सिर्फ अटेंशन के लिए मैं लिख रहा हूं हिंदी में इसको। शेयर कैपिटल में हमेशा और हमेशा फेस वैल्यू ही आएगा, दुनिया इधर से उधर हो जाए, लेकिन आपको एक बात ध्यान रखना है कि शेयर कैपिटल में तो फेस वैल्यू ही आना है। शेयर कैपिटल में क्या आना है? Face value. अलॉटमेंट की फेस वैल्यू कितनी है? दो रुपए, तो शेयर कैपिटल में कितना आएगा? दो रुपए। प्रीमियम कितने का है? दो रुपए का, तो प्रीमियम में तो ऑब्वियस है यार, प्रीमियम लिखा है तो प्रीमियम लिखोगे, और अलॉटमेंट है चार रुपए का। और कितने शेयर हैं क्लास, कितने शेयर आप इशू कर रहे हो, ऐसे कितने शेयर हैं? हजार शेयर है। तो यानी अलॉटमेंट चार हजार की है, दो हजार रुपये फेस वैल्यू, दो हजार प्रीमियम, बस इतना ही बदलाव आएगा जो ब्लैक में लिखा है, इसके अलावा कोई बदलाव नहीं आएगा। फिर पैसा मिलेगा तो बोलो पब्लिक से कितने रुपए मिलेंगे एक शेयर पे, चार या दो, क्या लगता है आपको? भैया आप चार रुपए ले रहे हो तो चार रुपए ही तो मिलेगा पब्लिक से। ओके, तो यही चेंज है। यानी आप क्या समझे कि जिस इंस्टॉलमेंट पे प्रीमियम होगा, सीधी बात टू द पॉइंट, जिस इंस्टॉलमेंट पे प्रीमियम होगा उसकी ड्यू की एंट्री में, उसकी ड्यू की एंट्री में उसको क्रेडिट कर देना, सिंपल। जिस इंस्टॉलमेंट में प्रीमियम होगा उसकी ड्यू की एंट्री में प्रीमियम को क्रेडिट कर देना है, बस इतना आपने ध्यान रखना, ठीक है। फर्स्ट कॉल की एंट्री में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा आपको।
Share first call to share capital और दूसरी एंट्री, बाकी किसी में कोई चेंज नहीं है, ध्यान रखना, बाकी कोई चेंज नहीं है। फर्स्ट कॉल है चार रुपए की, तो हजार इंटू चार, बाकी किसी किस्त में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस अलॉटमेंट की एंट्री में धीरे धीरे क्या आ गया चेंज, यही चेंज आपको ध्यान रखना है। तो जिस किस्त में प्रीमियम होगा उस इंस्टॉलमेंट की ड्यू की एंट्री में आप प्रीमियम को क्रेडिट कर दोगे, ठीक है। जिस इंस्टॉलमेंट में क्लास प्रीमियम होगा आप उसकी एंट्री में क्या कर दोगे, प्रीमियम को क्रेडिट कर दोगे। क्लियर है यहाँ तक? नरेशन क्या होगी प्रीमियम की? प्रीमियम की जो नरेशन होगी आप सिंपल लिख दोगे being allotment due with five rupees three rupees, जो भी प्रीमियम है, being allotment due with premium rupees, जो भी प्रीमियम जितने रुपए का है वो आप लिख दोगे, ठीक है। बीइंग अलॉटमेंट ड्यू और जो प्रीमियम का अमाउंट है वो आप लिख दोगे विद प्रीमियम। तो कोई खास प्रीमियम को नरेशन में दिखाने की जरूरत भी नहीं है, आप लिख देना वही being allotment due face value इतना, प्रीमियम इतना। तो नरेशन पे कोई नंबर कटेगा ही नहीं, वो तो आप सेफ रहोगे। Narration is just for the clarification of the entry, entry की क्लैरिफिकेशन है बस और कुछ नहीं। चलो नेक्स्ट, आप सब लोगों को मेरी वॉइस तो आ रही है क्लियर? स्टूडेंट्स वॉइस क्लियर है सबको?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
देखो जिन लोगों को वॉइस क्लियर नहीं हो रही है, मैंने उनको कहा था बार बार कि यार अपना जो इंटरनेट है वो इम्प्रूव करो।
Yes sir.
मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता, जो भी आपका जो भी चल रहा है ना वो सब इंटरनेट से ही चल रहा है। तो इतना तो आप यार ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में हो, दिमाग लगा लो। जिन लोगों का वॉइस नहीं आ रहा है ना, जिन लोगों की वॉइस नहीं आ रही है यार, वो अपना इंटरनेट स्ट्रॉन्ग करो। उसके अलावा कोई वो मेरे पास उसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। मैं आपको ये बोल सकता हूँ कि अपना जो स्पीड है वो आप टेस्ट कर लो। जिन लोगों को वॉइस नहीं आ रही है वो अपना स्पीड टेस्ट कर लो, इसके अलावा और कोई चारा नहीं है कि आपका स्पीड जो है वो आ रहा है कि नहीं आ रहा। अगर आपकी स्पीड आ रही होगी तो वॉइस आपको दिखेगा, अगर आपकी स्पीड नहीं आ रही मतलब वॉइस आपको सुनाई नहीं देगा। तो बस ये ध्यान रखो, मैं बार बार इस पर इंटरप्शन नहीं करूँगा, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अपना इंटरनेट, मैंने कहा था आपसे वाईफाई लगाओ लेकिन आपको नहीं सुनाई देता, मैं उसमें कुछ नहीं कर सकता, आपकी स्पीड आनी चाहिए ऐसे। तो आप देखो कि यहाँ पे आपकी स्पीड कितनी आ रही है, तो अगर आपकी स्पीड आ रही है अस्सी पचासी तीस चालीस तीस चालीस भी आ रहा होगा तो भी बहुत है। तो ये मैं आपको बार बार नहीं बताऊंगा, ये अपना स्पीड खुद चेक कर लिया करो। वॉइस नहीं आ रही, अच्छे से नहीं चल रहा, ये आपका प्रॉब्लम है, वो स्पीड का इशू है। तो ये स्पीड होना चाहिए और मैं बार बार इस पर डिस्कशन और नहीं करूँगा। तो ये आपकी स्पीड अपना चेक कर लो, आपकी आपका स्पीड जो है वो अच्छे से आना चाहिए। चलो क्या, हाँ बोलो बोलो।
सर मेरे को एक डाउट है। सर अगर ऐसा लिखा हो कि टू लाख इक्विटी शेयर है दस पर दस रुपए का मतलब एक, और फिर उसमें दिया हो कि चार रुपए एप्लीकेशन है, अलॉटमेंट का छह रुपए और उसमें तीन रुपए प्रीमियम पहले से है, और फर्स्ट एंड फाइनल कॉल मतलब जो होगा वो बैलेंस है, तो फिर तो सर बैलेंस क्या होगा?
हाँ,
वो तो होगा ही नहीं क्योंकि दस तो हो चुके हैं पहले से।
क्यों, प्रीमियम भी तो तीन रुपये हुआ ना उसके अंदर इंक्लूड है।
पर वो तो इंक्लूडिंग है ना सर छह रुपए के, और छह और चार दस, दस तो हो ही गया।
नहीं नहीं, एप्लीकेशन बताओ कितने की बता रहे हो आप?
चार रुपए की।
एप्लीकेशन चार रुपए की है, ठीक है।
अलॉटमेंट छह रुपए और उसमें इंक्लूडिंग तीन रुपए प्रीमियम है।
सुनो, अलॉटमेंट छः की है, उसमें कितना प्रीमियम है?
तीन रुपए।
तो फेस वैल्यू कितनी हुई फिर? तीन हुई ना?
हाँ।
और टोटल फेस वैल्यू और शेयर कितने का है? दस का एक है, तीन रुपए प्रीमियम है ना?
Yes sir.
तो तेरह हुआ, इसका मतलब वैल्यू दस प्लस तीन
Yes sir.
तेरह हुआ ना।
Yes yes sir.
face value दस है और इधर इधर फेस वैल्यू कितनी है? चार तीन सात। इसका मतलब फर्स्ट कॉल में क्या आएगा?
Hmm.
तीन। अब सुनो, फेस वैल्यू कितनी है? ये चार फेस वैल्यू है, ये तीन फेस वैल्यू, ये तीन फेस वैल्यू। फेस वैल्यू दस हो गया, प्रीमियम तीन हो गया और सबको मिला के तेरह हो गया, ऐसे होगा। ओके, ऑनलाइन दिखाऊंगा आपको मैं, Don't worry.
Yes sir.
Online में शेयर मार्केट का बोल रहा था दिखाने के लिए, आपको दिखाऊंगा आज, don't worry. पहले कुछ क्वेश्चंस करके कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं ना, तो वो सब दिखाऊंगा, मुझे याद है। चलो ये प्रीमियम, अच्छा एक और क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, जरा आप लोग इसको ट्राई करके देखो सब लोग। ओके चलो, एक कंपनी है जिसने एक हज़ार शेयर इशू किया है। मैं अभी सिंपल सिंपल फिगर ले रहा हूँ ताकि आपको कैलकुलेशन करने में दिक्कत ना हो। एक की कीमत दस है, ten each, rupees three premium, share दस का है, थ्री प्रीमियम। कभी कभी क्वेश्चन ऐसे करके कह देता है थर्टी परसेंट प्रीमियम, तो ध्यान रखना ये थर्टी परसेंट फेस वैल्यू का ही निकलेगा, तो अल्टीमेटली बात वही पढ़नी है। तो थर्टी परसेंट किसका निकालना है आपने, अगर परसेंटेज में दिया होगा तो फेस वैल्यू का। एप्लीकेशन तीन रुपए का, अलॉटमेंट पाँच का, फर्स्ट कॉल में ये भी पाँच का है, ये आ गया तेरह, दस प्लस तीन, ये आ गया दो प्लस एक, ये आ गया आपका चार प्लस एक, ये आ गया चार प्लस एक। ओके, अब इसकी जनरल एंट्री पास करनी है।
तो हर इंस्टॉलमेंट में प्रीमियम है। और रूल क्या लिखवाया था मैंने आपको, प्रीमियम जब भी होगा तो वो क्रेडिट होगा। इस क्वेश्चन में दे ही रखा है आपको, अपने आप मानने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन खुद ही दे रहा है। प्रीमियम हर इंस्टॉलमेंट में जो है दे रखा है, तो ड्यू की एंट्री में क्रेडिट करेंगे, ड्यू की एंट्री में क्रेडिट करेंगे। ओके, ड्यू की एंट्री में, ड्यू की एंट्री में क्या करेंगे उसको क्लास क्रेडिट करेंगे। तो हम देखते हैं एंट्री कैसे कैसे करना है। ओके, आप अमाउंट भरना सीखो। पहली एंट्री क्या होगी बताओ जरा, bank account debit to share application account. पहली एंट्री जो है वो है bank account debit to share application account. कितने शेयर हैं बताओ जरा आपके पास, हजार शेयर। एप्लीकेशन मनी कितने की है, तीन रुपए की। तो बैंक में पैसा आएगा तीन हजार, तीन हजार। क्लियर हो गई बैंक टू एप्लीकेशन। अगली entry share application account debit to share capital और टू एसपीआर। अब दिमाग में ये मत लेके आना आपने कि सर पहली एंट्री में प्रीमियम को क्रेडिट करते हैं, ऐसा नहीं है। ड्यू की एंट्री में करते हैं, और एप्लीकेशन की जो ड्यू की एंट्री होती है ना वो पहली नहीं होती, वो दूसरी होती है। तो मुझे बताओ सब लोग, देखो अमाउंट एप्लीकेशन कितने की है, एप्लीकेशन है तीन रुपए की। एप्लीकेशन कितने की है, तीन रुपए की। शेयर कैपिटल में हमेशा और हमेशा कौन सी वैल्यू आती है, फेस वैल्यू। फेस वैल्यू कितने रुपए है, दो रुपए, और प्रीमियम कितना है, एक रुपए। और आप देख लो डेबिट और क्रेडिट मैच भी होने चाहिए, आप चेक कर लो डेबिट और क्रेडिट मैच भी होने चाहिए। तो हज़ार इंटू तीन, तीन हज़ार, ये आएगा हज़ार इंटू दो, दो हज़ार, हज़ार इंटू एक, एक। तो यानी कि जिस इंस्टॉलमेंट में प्रीमियम है उस इंस्टॉलमेंट की ड्यू की एंट्री में प्रीमियम को क्रेडिट कर दो, सिंपल। जिस इंस्टॉलमेंट में प्रीमियम है उस इंस्टॉलमेंट की ड्यू की एंट्री में आप प्रीमियम को क्रेडिट कर दो, सिंपल। चलो अब बात करते हैं अलॉटमेंट की। अलॉटमेंट की एंट्री, अलॉटमेंट की ड्यू की एंट्री पहली वाली होती है, ध्यान रखना। Share allotment account debit to share capital to SPR. Allotment कितने का है, पांच रुपए का। शेयर कैपिटल में हमेशा और हमेशा कौन सी वैल्यू आती है, फेस वैल्यू, और प्रीमियम एक रुपए का है। और ऐसे कितने शेयर हैं क्लास, ऐसे हैं हजार शेयर। तो अलॉटमेंट में आ गया पाँच हजार इंटू चार, चार हजार आ गया शेयर कैपिटल में, और एक हजार आ गया प्रीमियम में।
ठीक है, अलॉटमेंट टू कैपिटल। अब पैसा मिलेगा, bank account debit to share allotment account, bank account debit to share allotment account. पैसा तो पूरा पाँच ही आएगा भाई, सीधी सी बात है, आप पाँच रुपए ही तो मंगवाए हो तो पैसा पाँच ही तो आएगा। फर्स्ट कॉल की एंट्री पास करते हैं, आप लोगों उससे पहले ही बना लिया करो सब लोग, इतना सिखा ही रखा है आपको। फर्स्ट कॉल की entry, share first call account debit to share capital to S P R. Class ये फर्स्ट कॉल कितने की है? पाँच रुपए की। शेयर कैपिटल में हमेशा फेस वैल्यू आएगा चार रुपए, प्रीमियम तो एक रुपए का, और ऐसे कितने शेयर हैं? हजार शेयर हैं, पाँच हजार, चार हजार और एक हजार। फिर पैसा आएगा, bank account debit to share first and final call, पाँच हजार, पाँच हजार। वेरी गुड, सबका डन हो गया, वेरी गुड। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन डन। तो आप समझ गए ना क्लास, किसी भी इंस्टॉलमेंट में अगर प्रीमियम आएगा तो उसकी ड्यू की एंट्री में प्रीमियम को क्रेडिट करेंगे। सर अलॉटमेंट में तो पहली एंट्री में किया है, फर्स्ट कॉल में पहली एंट्री में, एप्लीकेशन में दूसरी में क्यों किया यार? क्योंकि एप्लीकेशन की ड्यू की एंट्री दूसरी होती है, सिंपल। आगे बात समझ। तो ये हो गया हमारा कुछ क्वेश्चंस, बेसिक क्वेश्चन। किताब के क्वेश्चन पे नहीं गए अभी हम, बेसिक स्ट्रॉन्ग करेंगे तीन चार क्लास में, तब हम बुक के क्वेश्चनों पे चलेंगे धीरे धीरे। और एक बार आपका बेस स्ट्रांग हो गया बस, फिर मैं आप भगाऊंगा चैप्टर को, फिर कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो बहुत अच्छे से समझना, पहला चैप्टर ही बहुत बड़ा है कंपनी का, दूसरा तीसरा में कुछ नहीं है, पहला ही है जो कुछ है, और पहला आ गया दूसरा तीसरा भी आ जाएगा। चलो एक और छोटा सा क्वेश्चन मैं देता हूँ, आप कोशिश करो, ट्राई करो जरा, सब लोग अपने आप बनाओ, जितना ज़्यादा बनाओगे उतना सीखोगे। एप्लीकेशन है चार रुपये, अलॉटमेंट है पाँच रुपये, ये आ गया तीन प्लस एक, ये आ गया तीन प्लस दो, और जो बैलेंस है वो फर्स्ट एंड फाइनल कॉल है, ठीक है। वो बैलेंस जो है वो फर्स्ट एंड फाइनल कॉल है। एक्स लिमिटेड है, वो इशू करता है सौ शेयर ओनली, हजार ले लो, चलो आपकी कैलकुलेशन अच्छी हो जाएगी। हजार शेयर है at the rate ten each, at the rate ten each and rupees five premium, पाँच रुपये प्रीमियम है।
चलो करो फटाफट, एंट्री पास करनी है। सब लोग लो पाँच मिनट, पहले तो इसको फिल ही कर दो, यहाँ जो अमाउंट आएगा पहले वो लिखो, कॉपी में करो ऐसे ही एज इट इज। हो गया क्या सब लोगों का? वेरी गुड अभिनव, छः चार प्लस दो होगा final call. Sanskriti done, very good. तो ये जो होगी ना क्लास, देखो आप समझना बात को, छः ये है दस प्लस पाँच पंद्रह, तो टोटल तो पंद्रह आना है, फेस वैल्यू दस है, प्रीमियम पाँच है, तो खुद सोचो ये पंद्रह है, पाँच चार नौ, तो ये कितना आएगा, छः आएगा, ये दस है, तीन तीन छः, तो ये चार आएगा, ये पाँच है, दो एक तीन, तो ये दो आएगा, सिंपल। अब एंट्री तो पास कर ही लोगे आप, अब एंट्री में कोई प्रॉब्लम नहीं। तो मैं आपको ये सिखा रहा था फिगर कैसे लिखना कैसे है, भरना कैसे है उसको। सबने कर लिया क्लास, सब लोग फटाफट जरा बता दो, सब लोगों ने, मोस्टली बच्चों ने कर लिया, वेरी गुड। जनरल एंट्री के साथ आप लोगों ने कर लिया, डन, वेरी गुड।
चलो अब मैं एक आ, अब एक नया टॉपिक और सीखते हैं, फिर हम बुक के क्वेश्चन पे चलेंगे, क्योंकि बुक में ना काफ़ी सारे टॉपिक कराने के बाद क्वेश्चन करा रहा है, तो एक नया टॉपिक और सीख लेते हैं, तब चलेंगे हम क्वेश्चंस के ऊपर। तो ये प्रीमियम वाला टॉपिक तो हम लोगों का अच्छे से क्लियर हो गया। आप घर पे इसके आज दिन भर में प्रैक्टिस भी करोगे, पुराना भी और ये भी। चलो ये सबका हो गया, वेरी गुड, सबने बता दिया कि ये कंप्लीट है। अब नया टॉपिक देखते हैं इसके बाद, ठीक है। अरे कैसे आया देखो भाई, ये टोटल तो दस प्लस पाँच पंद्रह होना है, नीचे पंद्रह आ गया। ये फिर से देखो, टोटल पंद्रह आना है, पंद्रह कैसे आना है, दस का शेयर है, पाँच रुपये प्रीमियम है और फेस वैल्यू दस है, यहाँ दस लिख दो, ये तो फेस वैल्यू है, बता तो रखा है, ये फेस वैल्यू होता है, यहाँ प्रीमियम होता है। अब टोटल प्रीमियम पाँच होना चाहिए, एक है ये दो है तीन, तो कितना बचा दो, ये दस होना चाहिए, तीन तीन छः चार, ये पंद्रह होना चाहिए, पाँच प्लस चार नौ, तो छः हो गया। अब एंट्री पास कर दो इसकी फटाफट। चलो नेक्स्ट, अगली heading, subscribed share capital. Class बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको प्लीज सब लोग अच्छे समझो। Subscribed share capital, subscribe share capital, subscribe share capital, subscribe share capital का मतलब ये होता है कि पब्लिक ने कितने शेयर्स के लिए एप्लीकेशन दिया है। एग्जाम्पल, जैसे मैंने ये बैच अनाउंस किया कि भाई ये वाला बैच अनाउंस हो रहा है, स्पेशल बैच अनाउंस हो रहा है, तो आप लोगों ने अप्लाई किया कि हमको ज्वाइन करना, हमको ज्वाइन करना। एग्जैक्टली कंपनी भी क्या करती है, कहती है कि इस साल हम आप लोगों के लिए ऑफर ला रहे हैं, हजार शेयर इशू करेंगे दस के हिसाब से, आओ हमारे कंपनी में शेयर खरीदो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो। तो आप क्या करते हो, ऑनलाइन एप्लीकेशन देते हो, इसी को बोलते हैं सब्सक्राइब शेयर कैपिटल, यानी कि नंबर ऑफ एप्लीकेशंस रिसीव। इसका मतलब होता है नंबर ऑफ एप्लीकेशंस रिसीव्ड। तो एप्लीकेशन आप कम भी रिसीव कर सकते हो, एप्लीकेशन आप ज़्यादा भी रिसीव कर सकते हो, और कोइंसिडेंस ऐसा हो जाए कि एप्लीकेशन आप बराबर बराबर भी रिसीव कर सकते हो, ठीक है। तो सब्सक्राइब शेयर कैपिटल, अगर कंपनी ने इशू किया है दस हजार शेयर्स और एप्लीकेशन भी, एप्लीकेशन भी रिसीव हो गई दस हजार से, तो क्लास इसको हम लोग बोलते हैं फुल्ली सब्सक्राइब्ड।
और अभी तक जितने भी क्वेश्चन हमने किया, अभी तक हम लोगों ने जितने भी क्वेश्चन किए वो इसी पे बेस थे, फुल्ली सब्सक्राइब। हाँ, इशू भी दस हजार किया, ऑल द एप्लीकेशंस रिसीव, सारी एप्लीकेशंस आ गई, सारा पैसा ड्यू, ड्यू मतलब मांगा, और सारा पैसा पेड मतलब पेड भी हो गया। तो ये हो गया आपका नॉर्मली इशू दस हजार, एप्लीकेशन रिसीव दस हजार, फुल्ली सब्सक्राइब। सेकेंड है इसमें इशू आपने किया दस हजार शेयर, इशू आपने किया दस हजार शेयर, लेकिन जो एप्लीकेशन पब्लिक ने दिया, पब्लिक ने जो इंटरेस्ट दिखाया आपकी कंपनी में, वो सिर्फ नौ हजार शेयर, यानी आपके शेयर बिके ही नहीं, आपके शेयर सिर्फ नौ हजार बिके। इसको क्या बोलते हैं? अंडर सब्सक्रिप्शन। इसको बोलते हैं अंडर सब्सक्रिप्शन। ये तो हम पढ़ ही चुके हैं फुल्ली सब्सक्राइब का। और अंडर सब्सक्रिप्शन में क्या होता है, अंडर सब्सक्रिप्शन रूल समझ लो, all entries, all entries should be passed through nine thousand shares. सारी की सारी एंट्री नौ हजार शेयर से हमको पास करनी है। सारी एंट्री जो है आपको वो नौ हजार शेयर से पास करनी है, इसको बोलते हैं अंडर सब्सक्रिप्शन। अब इसके पीछे एक कहानी है, जरा कहानी सुनो क्या है। मान लो, समझ समझना कहानी क्या है, इंटरेस्टिंग है। मैं एक कंपनी चलाने की सोच रहा हूं, मैं सोच रहा हूं चलो यार सौ करोड़ रुपए चाहिए, पब्लिक से पैसा लेते हैं, क्योंकि सौ करोड़ रुपए कोई बड़ा अमाउंट नहीं है अगर हम आम जनता से ले तो। अगर हमारे देश की पॉपुलेशन की बात करें, सब लोग अगर एक एक रुपए भी दे देंगे तो एक सौ चालीस करोड़ रुपए इकट्ठा हो जाएगा, सब सिर्फ एक एक रुपए देंगे तो भी। तो पॉपुलेशन बड़ी है तो इतना टेंशन वाली बात नहीं, हम आम जनता से पैसे लेंगे, सौ करोड़ रुपए में बिल्डिंग बनाएंगे, मशीन बनाएंगे। हमने पूरा का पूरा टेंडर डिसाइड कर लिया कि भाई इतने की बिल्डिंग आएगी, इतने की मशीन आएगी, इतने का स्टॉक खरीदेंगे, इतने एम्प्लॉय यहाँ पे, ये लीगल फ्रेमवर्क, ये सब सब डिसाइड कर लिया, ठीक है। तो हमने पब्लिक से बोला कि भैया हमें सौ करोड़ रुपए दे दो। पब्लिक ने दिए कितने रुपए? अस्सी करोड़ रुपए। मतलब सब्सक्रिप्शन कितना परसेंट हुआ? Eighty percent. ये कुछ ऐसा है जैसे मैंने हज़ार शेयर के लिए पब्लिक को दिया ऑफर और पब्लिक ने सिर्फ आठ सौ शेयर ही अप्लाई किया, या सौ शेयर मैंने पब्लिक को बेचा, पब्लिक ने सिर्फ आठ अस्सी शेयर खरीदा। तो अब होगा क्या इसमें? इसमें क्या होगा? मुझे क्या दिक्कत है, अस्सी करोड़ तो आ गया ना, बहुत है, मेरे को क्या दिक्कत है? मैं बोलूंगा कोई बात नहीं, हम अस्सी करोड़ से बिजनेस को स्टार्ट कर देंगे, हम अस्सी करोड़ से बिजनेस को स्टार्ट कर देंगे। पर एक चीज दिमाग लगा के आप सोचो, जो धंधा, जो बिजनेस सौ करोड़ रुपए में शुरू होने वाला था, अगर उसके लिए अस्सी करोड़ मिलेगा तो क्या वो बिजनेस अच्छे से शुरू हो पाएगा? क्या हम वही बिल्डिंग, वही मशीन, वही प्लांट, वही लेबर क्या हम हायर कर पाएंगे? नहीं सर, कुछ कटौती करनी पड़ेगी, अच्छे से नहीं करना पड़ेगा, कुछ कटौती करनी पड़ेगी। अगर कटौती करनी पड़ेगी तो उम्मीद है कल को आपका बिजनेस क्या चला जाए, घाटे में चला जाए। बात को समझ रहे हो? कल का आपका बिजनेस क्या चला जाए, घाटे में चला जाए।
तो उस सिचुएशन में नुकसान तुम्हारा थोड़ी होगा, नुकसान तो इन बेचारे पब्लिक का होगा जिन्होंने आपको 80 करोड़ रुपए दिए थे। बात को समझो, पैसा जनता का लगा हुआ है। जन, जब दूसरे इंसान का पैसा लगा होता है ना तो हम केयरलेस हो जाते हैं, चल यार उसका पैसा है, अच्छे से करेंगे तो फायदा होगा, नहीं करेंगे तो घाटा तो उसको ही तो होगा। तो हम लोग इसको चलाएंगे, हमें क्या दिक्कत है यार, 80 करोड़ क्या 10 करोड़ भी आएगा तब भी हम अपना काम स्टार्ट कर देंगे, कुछ तो आया। पर लेकिन जो हमने प्लान 100 करोड़ का किया था, क्या वो 80 करोड़ में, 10 करोड़ में, 50 करोड़ में हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। इसीलिए गवर्नमेंट ने रूल बना दिया। सरकार का रूल क्या आ गया? सरकार ने रूल बनाया कि जो मिनिमम सब्सक्रिप्शन है, मिनिमम सब्सक्रिप्शन जो है वो 90% का आना चाहिए। मतलब कि तुमने कोई ऑफर दिया और 100 शेयर का, लोगों ने तुम्हारे 90 शेयर खरीद लिए, तो ही तुम आगे काम चला पाओगे। अगर तुम्हारे 90 शेयर नहीं बिके, कम से कम, कम से कम तुम्हारे 90 शेयर अगर नहीं बिके तो तुमको आगे नहीं जाना। जिन लोगों से तुमने पैसा लिया है उनको उनका पैसा लौटा देना। समझ में आ गई बात? मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ। मैं एक टीचर हूँ, तो मैंने सोचा एक बैच स्टार्ट करते हैं business studies का, और मैंने उसकी फीस रख दी, बैच स्टार्ट कर दिया, और मेरे दिमाग में है कि 10 बच्चे आने चाहिए ताकि मेरा खर्चा निकल जाए। मान लो हर बच्चों से मैंने ले लिया 1500, तो 10 बच्चों से 15,000 रुपये आने चाहिए, मेरा खर्चा निकल जाए, मैंने सोच रखा है। बच्चे आए कुल 5, तो क्या मैं उतना इंटरेस्ट से पढ़ाऊंगा जितना मैंने सोचा था? नहीं। तो नुकसान मेरा थोड़ी होगा, नुकसान किसका होगा? बच्चों का। इससे अच्छा मुझे इस बैच को बंद कर देना चाहिए कि नहीं यार मुझे ये बैच लेना ही नहीं है, मैं दोबारा फिर से एक नया बैच स्टार्ट करूंगा, दोबारा अनाउंसमेंट होगी, दोबारा चीजें होंगी। तो उसी तरीके से कंपनी पब्लिक से कम पैसे लेने को भी तैयार है। क्लास लौटाने के, अ, डेज लिमिट होती है, अ, ये आपके लॉ में लिखा होगा, maybe seven to seven to fourteen days के अंदर आपको ये पैसा जो है पब्लिक को लौटा देना है। अगर आपने नहीं लौटाया तो आपको हाई अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट के साथ पब्लिक को लौटाना पड़ेगा। समझ रहे हो? जैसे मैंने 5 बच्चों से फीस ले ली, अब ये बैच नहीं चल रहा तो मुझे इन 5 बच्चों का पैसा जल्दी से जल्दी पब्लिक को लौटा देना है। तो ये है आपका मिनिमम। तो मिनिमम सब्सक्रिप्शन कितना आना चाहिए? 90। ऐसा मानते हैं कि 100 करोड़ रुपए में तुमने प्लान किया, यार 100 की जगह 90 मिलेगा तो ठीक है, तब भी काम चल जाएगा, लेकिन 90 से कम मिलेगा अगर तो काम नहीं चल पाएगा, तो आपको पैसा जो है पब्लिक को लौटा देना है। पर कंपनी भी बड़ी शातिर होती है, कंपनी क्यों पैसा लौटाएगी, अपनी बेइज्जती कराएगी? कंपनी अंडर राइटर्स को हायर करती है। एक नाम आप आज सीख रहे हो, अंडर राइटर। अंडर राइटर एक इंसान हो सकता है, कोई फर्म हो सकती है, कोई कंपनी हो सकता है। अंडर राइटर कहता है अजी मैं बिकवाऊंगा आपके 90% शेयर, मेरी गारंटी है।
तो हाँ, कंपनी कहती है अरे भाई तेरी क्या गारंटी है कल को तू ना बिकवा पाया तो। अंडरराइटर कहता है अगर मैं नहीं बिकवा पाऊंगा तो मैं खरीद लूंगा, क्या प्रॉब्लम है। तुम्हारे नब्बे परसेंट शेयर बिक जाने चाहिए। इवन तुम्हारे हंड्रेड परसेंट शेयर की मैं गारंटी ले रहा हूं कि मैं तुम्हारे शेयर बिकवा दूंगा किसी भी कीमत पे, पब्लिक तुम्हारे शेयर खरीदेगी, अंडरराइटर गारंटी लेता है। ये कुछ ऐसा है जैसे किसानों की जमीन पे प्लॉटिंग कर दी जाती है, किसानों की जमीन ले लेता है डीलर और उसके प्लॉट काट के प्लॉटिंग करके उसकी जमीन बिकवा देता है और बदले में कमीशन लेता है। ये कुछ ऐसा ही है। तो कभी भी आपको पेपर में आ जाए मिनिमम सब्सक्रिप्शन कितना है, तो मिनिमम सब्सक्रिप्शन जो है वो नाइन्टी परसेंट है, ठीक है। यार एक बात बताओ स्टूडेंट्स, अगर आप बोलोगे सर मेरा एब्सेंट हो गया, मुझे ये हो गया, मुझे फिर से शुरू से समझा दो, तो जो पचास बच्चे और बैठे हैं फिर वो पागल हैं क्या? ये आपकी प्रॉब्लम है। अब सारी चीज़ें दोबारा प्रॉब्लम, आज तो मैं समझा दे रहा हूँ, पर नेक्स्ट टाइम ध्यान रखना, ये ऐसे पढ़ाई हो ही नहीं पाएगी। आप बोलोगे सर मेरा फ़ोन बंद हो गया था, मेरा ये हो गया था, मुझे दोबारा समझा दो, तो ये नहीं हो पाएगा, it will not done, okay. ये लास्ट टाइम मैं समझा रहा हूँ, आप ध्यान रखो, आपको अपना खुद मेंटेन रखना है। मैं पढ़ाता हूँ, मेरी तरफ से कोई डिस्टर्बेंस होता है आपको? नहीं होता। उसी तरीके से आपकी तरफ से भी डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए। सब्सक्राइब शेयर कैपिटल का मतलब ये होता है कि पब्लिक ने कितने शेयर के लिए अप्लाई किया है। सब्सक्राइब्ड शेयर कैपिटल का मतलब ये है कि पब्लिक ने कितने शेयर के लिए अप्लाई किया है, फॉर्म कितने शेयर के लिए भर के दिया है। जैसे अभी कंपार्टमेंट के फॉर्म निकलेंगे तो कितने बच्चे अप्लाई करेंगे, बहुत सारे बच्चे फॉर्म भरेंगे ही नहीं। तो वही चीज़ है कि अप्लाई कितने लोगों ने किया है। तो अगर मान लो कंपनी ने इशू किया दस हज़ार शेयर और एप्लीकेशन भी दस हज़ार की आई, तो इसको बोलते हैं फुल्ली सब्सक्राइब। अगर इशू किया दस हज़ार लेकिन एप्लीकेशन कम की आई, एप्लीकेशन कम की आई, तो ये नौ हज़ार की एप्लीकेशन आई है, एप्लीकेशन सिर्फ नौ हज़ार, इसको बोलते हैं अंडर सब्सक्रिप्शन। और ध्यान रखना अंडर सब्सक्रिप्शन में सारी एंट्री, सारी एंट्री किससे करोगे आप? नौ हज़ार से। क्यों? एप्लीकेशन का पैसा कितने लोग देंगे, दस हज़ार या नौ हज़ार? जब एप्लीकेशन नौ हज़ार की आई है तो नौ हज़ार देंगे। अलॉटमेंट का पैसा कितने लोग देंगे? नौ हज़ार। फर्स्ट कॉल का पैसा कितने लोग देंगे? नौ हज़ार। फाइनल कॉल का पैसा कितने लोग देंगे? नौ हज़ार। तो सीधी सी बात है, सारी एंट्री नौ हज़ार से होगी। और आपको ये ध्यान रखना है कि जो मिनिमम सब्सक्रिप्शन है, जो मिनिमम सब्सक्रिप्शन है वो कितने परसेंट आनी चाहिए, वो नाइन्टी परसेंट आनी चाहिए। आप बस नॉलेज के लिए लिख लेना, इसको अप्लाई कहीं नहीं करना। थियोरी में या टिक मार्क में आपसे पूछ सकता है, मैंने तो कहानी समझा दी कि ऐसा क्यों होता है। तो सरकार कहती है, कंपनीज एक्ट कहता है कि कम से कम जो आपका सब्सक्रिप्शन आना चाहिए वो नाइन्टी परसेंट आना चाहिए। जो मिनिमम सब्सक्रिप्शन है, कम से कम जो सब्सक्रिप्शन आना चाहिए आपके पास वो नाइन्टी परसेंट का आना चाहिए, यानी कि आपके नब्बे परसेंट शेयर तो कम से कम बिक ही जाने चाहिए। पर आप कंपेयर मत करना क्वेश्चनों में कि नब्बे परसेंट की आई है कि नहीं आई है। अच्छा अगला, अगर आपने इशू किया दस हजार, और एप्लीकेशन आई है बारह हजार की, तो बोलो इसको क्या बोलेंगे? क्या बोलते हैं इसको? वेरी गुड, ओवर सब्सक्रिप्शन। यानी कि अगर एप्लीकेशन ज्यादा शेयर के लिए है तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे? ओवर सब्सक्रिप्शन। कम के लिए आई है एप्लीकेशन तो अंडर सब्सक्रिप्शन, ज्यादा के लिए आई है तो ओवर सब्सक्रिप्शन, बराबर आया तो फुल्ली सब्सक्राइब। अब सवाल यह है कि सर आपने तो इशू किया था दस हज़ार के लिए, एप्लीकेशन बारह हज़ार की आई है, तो क्या करोगे आप? तो दो हज़ार को मना करना है, दो हज़ार शेयर्स को हमें क्या करना है? मना कर देना है कि भैया हम आपका एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं कर सकते, हमको बहुत दुख है और हम आपका, आपका पैसा जो है वो लौटा देंगे। एग्जाम्पल के तौर पे मान लेते हैं कि एक स्कूल है जिसमें सौ सीट है उनके पास, लेकिन एडमिशन करवाने के लिए ना इलेवेंथ में बच्चे आ गए, अ, एक सौ दस या एक सौ बीस बच्चे आ गए, तो उन्होंने फॉर्म तो खरीद लिया, प्रोस्पेक्टस वगैरह तो खरीद लिया, फॉर्म वॉर्म सब कुछ हो गया, लेकिन बाद में देखा तो यार सीट तो इतने ही है, तो हम उनका पैसा उनको लौटा देंगे। हम ऐसा नहीं कि एक्स्ट्रा कुर्सी लगवा देंगे। सीट है इसका मतलब सीट जो होता है वो परमिशन होती है कि सरकार से इतने की परमिशन है, इतने ही बच्चे हम स्कूल में ले सकते हैं। अगर उससे ज़्यादा की एप्लीकेशन आती है तो हम उनको रिजेक्ट करेंगे। अब इसकी अलग कहानी है पूरी जो अगली क्लास में चलेगी। सब लोग सुन लो, कल की क्लास कोई भी मिस मत करना, क्योंकि कल the most important topic of company accounts पढ़ाऊंगा मैं, ओवर सब्सक्रिप्शन। आपने एक नाम सुना होगा जिसका नाम है प्रो राटा अलॉटमेंट। तो ये प्रो राटा क्या होता है, किस तरीके से प्रो राटा अलॉटमेंट होता है, इसका टेबल किस तरीके से बनता है, ये सिखाऊंगा। और जिन्होंने किसी दूसरे तरीके से सीख रखा हो ना क्लास, वो अगर आपको परफेक्ट आता है तो आप वही अप्लाई करना है कि दो तरीके होते हैं, एक टेबल वाइज एक स्टेटमेंट वाइज। तो मैं टेबल वाइज तरीके से ही कराऊंगा आपको, ठीक है। तो ये कल कराऊंगा मैं आपको। अभी अंडर और अंडर सब्सक्रिप्शन और फुल्ली सब्सक्रिप्शन, फुल्ली सब्सक्राइब के क्वेश्चन मैं करा चुका हूँ। अंडर सब्सक्रिप्शन का एक दो क्वेश्चन देख लेते हैं और फिर कल की क्लास में जो ओवर सब्सक्रिप्शन करा दूंगा ना आपको, तो आपकी क्लास एकदम अच्छी हो जाएगी, फिर आप एकदम अच्छे से चला चले जाओगे, ठीक है। टेबल वाइज ही कराऊंगा आपको, डोंट वरी। चलो अब जरा कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं इसके, ठीक है, कुछ सम इसके चेक कर लेते हैं। चलो ये रहा, नाइन तक हम लोगों ने कर लिया था क्वेश्चन, ये देखो अब आपको सही से दिखेगा, नाइन क्वेश्चन तक कर लिया था। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे, ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं। एक इसमें ना बैलेंस शीट बनाने के लिए क्वेश्चन आता है कि आप एक्सट्रैक्ट ऑफ बैलेंस शीट बनाओ, वो मैं आपको बाद में सिखाऊंगा, बस मैं जैसे जैसे करा रहा हूँ वैसे वैसे करते चलो, आगे जो भी चीज़ें हैं जो भी है वो सब हम बाद में सीख लेंगे। अगला टॉपिक है issue of share for cash at premium.
अब ये टॉपिक हमने कर लिया है, क्वेश्चन देखते हैं क्या है। शिवा लिमिटेड है, शिवा लिमिटेड है, कितने शेयर इशू किए हैं? एक लाख इक्विटी शेयर। क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना, एक लाख इक्विटी शेयर, एक की कीमत कितनी है? दस रुपए और प्रीमियम है पाँच, मतलब शेयर इशू हो रहा है पंद्रह रुपए में, दस रुपए फेस वैल्यू, पाँच रुपए premium. The whole amount was payable on application, is was fully subscribed, मतलब सारा पैसा आ गया और सब लोगों ने हमारे शेयर खरीद लिए, पास करनी है आपको एंट्री। तो बताओ कितने शेयर हैं? एक लाख, एक की कीमत कितनी है? पंद्रह, पंद्रह कैसे? दस रुपये फेस वैल्यू, पाँच प्रीमियम, और ये सारा का सारा पैसा एप्लीकेशन पे ही आ रहा है। तो पहली एंट्री क्या करोगे आप लोग? Bank account debit to share application account आएगा एक लाख इंटू पंद्रह, पंद्रह लाख, पंद्रह लाख। अगली एंट्री होगी share application to share capital to S P R, S P R पाँच रुपये, फेस वैल्यू दस, ये आपका पंद्रह, तो ये पंद्रह लाख है। शेयर कैपिटल में हमेशा वैल्यू आती है फेस वैल्यू दस रुपये और प्रीमियम पाँच रुपये। कोई दिक्कत समस्या किसी को देखो, हो गया क्वेश्चन, वेरी गुड। अमाउंट भरना सीख जाओ। कुछ बच्चे पता है क्या गलती करते हैं, वो सारे एंट्री पहले लिख देते हैं फिर अमाउंट भरना चालू करते हैं। यार ऐसे नहीं चलेगा काम, करते हो कोई तो छोड़ देना, साथ साथ समझ के लिखो कि कौन सा, सर आपने पंद्रह क्यों लिखा, दस क्यों लिखा, पाँच क्यों लिखा, ये सब आपको समझ में अच्छे से आना चाहिए। कोई डाउट है क्लास किसी को यहाँ तक? हाँ, कल मैं आपको कॉल्स इन एरियर और कॉल्स इन, अभी मुझे क्या क्या सिखाना है सुन लो। कॉल्स इन एरियर सिखाना है, कॉल्स इन एडवांस आपको सिखाना है और ओवर सब्सक्रिप्शन सिखाना है। ये सब जब हो जाएगा तो, अ, अच्छे से एकदम क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अभी, अ, क्वेश्चन नंबर हम चेक करते हैं, इस पे आओ थर्टीन पे, क्वेश्चन नंबर थर्टीन का, थर्टीन पे आते हैं। बोर्ड के पेपर में आया हुआ है क्वेश्चन, थर्टीन क्वेश्चन पे आते हैं। तो आपको बनाना है क्वेश्चन ये, ठीक है। मैं आपको समझा रहा हूँ, बस क्वेश्चन बनाना आप और सब लोग अच्छे से बना के बताना हो गया कि नहीं हो गया आपका, ठीक है। Authorise share capital of Suhani limited, ध्यान रखना ये मैंने ब्लॉग बनाया है, ये रुपीस दे रखा है, शेयर नहीं है। पैंतालीस लाख रुपए ले सकते हो, तीस हजार वाले एक शेयर कितने का है? डेढ़ सौ, यानी कि तीस हजार शेयर। तो लाइन को ढंग से पढ़ना, रुपीज़ में दिया है या नंबर में। अगर नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं तो रुपीज़ आता है, अगर रुपीज़ दे रखा है तो फेस वैल्यू से डिवाइड दोगे तो नंबर पता चल जाएगा। बात को समझना, मुझे साढ़े चार लाख रुपए लेने हैं डेढ़ सौ वाले शेयर को इशू करके, तो एक, कितने शेयर इशू करूं मैं? मेरा एक शेयर डेढ़ सौ का है और साढ़े सॉरी पैंतालीस लाख रुपए मुझे लेने हैं, तो मैं ऐसे कितने शेयर इशू कर दूं ताकि डेढ़ सौ के भाव से मुझे पैंतालीस लाख रुपए मिल जाएं। तो मैं तीस हज़ार शेयर जो है, तीस हज़ार शेयर इशू करूंगा और वो कितने का एक है? डेढ़ सौ का एक, तो बन जाएगा कितना? पैंतालीस लाख। जिसमें से कंपनी ने फिलहाल कितने शेयर इशू किए हैं? पंद्रह हजार शेयर डेढ़ सौ। क्लास सब लोग सुन लो, सारी एंट्री पंद्रह हजार से होगी, तीस हजार से नहीं होगी। क्यों? तीस हजार वो लाइफ टाइम में इशू कर सकती है कंपनी। तीस हजार जो शेयर है वो कंपनी लाइफ टाइम में इशू कर सकती है, पर फिलहाल कंपनी ने कितने शेयर इशू किए हैं? फिलहाल कंपनी ने इशू किए हैं क्लास सिर्फ पंद्रह हजार शेयर। फिलहाल कंपनी ने पंद्रह हजार शेयर इशू किए हैं। एक की कितनी कीमत है? डेढ़ सौ, और प्रीमियम कितने रुपए का है? दस रुपए का। ओके, तो यानी शेयर जो हो गया आपका वो कितने का हो गया? एक सौ साठ का। घर पे बनाओगे सवाल, इसीलिए मैं सिखा रहा हूँ आपको। एक सौ साठ कैसे? डेढ़ सौ फेस वैल्यू, दस रुपये प्रीमियम। एप्लीकेशन मनी कितने की है? एप्लीकेशन मनी है पचास रुपए की, ठीक है, ये रहा। अलॉटमेंट मनी कितने की है? चालीस की, इंक्लूडिंग प्रीमियम। अच्छा, इसी में प्रीमियम दस रुपए का इंक्लूड है। तो एक मुझे बात बताओ, अगर चालीस वैल्यू है, दस प्रीमियम है, तो फेस वैल्यू कितनी होगी? तीस रुपए। और जो बचा कुचा वो फर्स्ट कॉल, तो बताओ बचा कुचा कितना बचा? पचास प्लस चालीस नब्बे, और एक सौ साठ में से नब्बे घटाओगे तो बताओ फर्स्ट कॉल कितने का बनेगा? अगर आप वन सिक्सटी में से घटा दोगे नाइन्टी तो फर्स्ट कॉल कितने का बनेगा? सेवेंटी रुपीज़ का। अच्छा अच्छा, एक सेकंड एक सेकंड, इसमें फर्स्ट कॉल दिया हुआ है ना, फर्स्ट कॉल तीस का है, हाँ फर्स्ट कॉल तीस का है, तो बताओ फाइनल कॉल कितने का बनेगा? एक सौ साठ में से पचास प्लस चालीस नब्बे और नौ तीन बारह, तो ये चालीस रुपये का बनेगा। ओके, लिखते चले जाना सब कुछ साथ साथ में। प्लस जब भी कंपनी इनिशियल पब्लिक ऑफर निकालेगी उसको नाइन्टी परसेंट का चाहिए होता है इनिशियल पब्लिक ऑफर में, आईपीओ। बस आपको ध्यान रखना है कि नाइन्टी परसेंट, आप कंपनी लॉ पे मत जाओ, लॉ तो बहुत कुछ है, लॉ तो बहुत आगे की बहुत सारी बातें बताता है। अभी वो सिर्फ मैंने आपको बता दिया, थियोरेटिकल पॉइंट है, दिमाग में आया तो मैं समझा दिया आपको। ये क्लियर है क्लास? थर्टीन क्वेश्चन बना लोगे? अच्छा सुनो, क्वेश्चन मांग क्या रहा है? क्वेश्चन आपसे जनरल एंट्री मांग ही नहीं रहा। क्वेश्चन क्या रहा है? बैलेंस शीट बनाओ। पर आपको पता है ना मैंने बैलेंस शीट पढ़ाया नहीं है अभी, तो आप सिर्फ एंट्री पास करके रख लेना अपने पास अपनी प्रैक्टिस के लिए, और कुछ नहीं करना आपने।
तो इस तरीके से थर्टीन क्वेश्चन जो है वो आप पूरा आप बना लोगे। अब आते हैं एक और क्वेश्चन पे। थर्टीन क्वेश्चन तो क्लास ये हो गया, ये आप लोगों को बना लेना है, मैंने इसका इमेज भी ग्रुप में भेज दिया है, हेल्प चाहिए हो तो इससे आप हेल्प ले सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ट्वेल्व क्वेश्चन पे आ जाओ क्लास सब लोग, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। ट्वेल्व में इशू कितने शेयर किए हैं क्लास? दो हजार। अब सुनो प्लीज, दो लाख को सब जगह मल्टीप्लाई मत करने लग जाना। दो लाख रुपए है, यानी कि दो लाख रुपए लेंगे, दस का एक है, तो अगर हम दो लाख रुपए लेना चाहते हैं और दस का एक शेयर इशू करके, तो कितने शेयर इशू करेंगे? बीस हजार शेयर। लेकिन फिलहाल, फिलहाल कंपनी ने कितने शेयर इशू किए हैं बताओ जरा। फिलहाल कंपनी ने दो हजार शेयर इशू किया है पब्लिक के लिए, जिसमें से अठारह शेयर्स के लिए अप्लाई एप्लीकेशन आया है। तो मुझे बताओ सारी एंट्री किससे करोगे? क्लास सारी एंट्री अठारह सौ से करनी है। एप्लीकेशन कितने की आई है? अठारह सौ शेयर की, तो सारी की सारी एंट्री जो है वो अठारह सौ शेयर से करनी है, ठीक है। अठारह share applied and allotted, rupees three per share including one premium. Class जो एप्लीकेशन है ना वो तीन रुपए की है इंक्लूडिंग प्रीमियम, यानी कि एप्लीकेशन कितने की हो गई? तीन रुपए की इंक्लूडिंग प्रीमियम। आगे बात समझ, लिखा है साफ साफ इंक्लूडिंग वन रुपी प्रीमियम, और चार रुपए इंक्लूडिंग एक रुपए अलॉटमेंट, अलॉटमेंट चार रुपए की है तो यानी तीन प्लस एक, ठीक है। दो रुपए फर्स्ट कॉल, तीन रुपए फाइनल कॉल, दो रुपए फर्स्ट कॉल तीन, तो ये कितना हो गया? चार तीन सात आठ नौ, नौ तीन बारह। ओके हो गया क्लास क्लियर यहाँ तक? लिख लेना कॉपी में इसको, यही बेसिक चीज़ है, अगर इसको समझ गए तो एंट्री आगे बना पाओगे, यही समझ नहीं आया तो एंट्री कैसे बनाओगे। आपको एंट्री पास करनी है, आप एंट्री पास कर देना, बैलेंस शीट मत बनाना क्योंकि बैलेंस शीट जो है वो अभी आपको पढ़ना नहीं है, जब पढ़ाऊंगा तब सीख लेना। सबको क्लियर हो गया क्लास ये क्वेश्चन? अब इलेवन क्वेश्चन जो है ये पेंडिंग छोड़ देना, ये मैं आपको कल कराऊंगा इलेवन क्वेश्चन। तो यहाँ तक आप सब लोग कर लेना अच्छे से। कोई डाउट कोई दिक्कत परेशानी हो तो क्लास पूछ लो, फिर हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। अभी यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत परेशानी है तो एक एक करके अच्छे से पूछ लो, जिसको जो समस्या दिक्कत है,
Sir thirteen question.
Sir thirteen
एक एक करके बताओ। थर्टीन क्वेश्चन यार रीड करो, पूरा समझा तो दिया अभी।
Sir thirty क्वेश्चन का लास्ट लाइन
थर्टीन क्वेश्चन का कौन सा पॉइंट?
प्रीमियम वाला पॉइंट।
लास्ट लाइन
अच्छा हाँ हाँ क्लास एक सेकंड, ये तो मैंने शायद रीड ही नहीं किया। पब्लिक ने अप्लाई, पब्लिक ने अप्लाई कितने के लिए किया है?
पब्लिक अप्लाई पर
सारी एंट्री चौदह हजार से करना आप, जितनी भी एंट्री होंगी ना, जितनी भी एंट्री आप करोगे ना वो चौदह हजार से करना, क्योंकि अंडर सब्सक्रिप्शन है।
चौदह हजार।
अंडर सब्सक्रिप्शन में सारी एंट्री चौदह हजार से करोगे आप, यानी जो भी, अ, एंट्री होगा ना वो चौदह हजार से होगा, ठीक है।
और बताओ क्लास, कोई भी अगर डाउट, कोई दिक्कत परेशानी है तो किसी को।
सर एक बार इसका प्रीमियम का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे है वो बता दीजिए सर।
क्या
सर इसका प्रीमियम का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे है?
प्रीमियम देखो ना क्या लिखा हुआ है इसमें, यहाँ पे देखो 150 का एक है 10 प्रीमियम, तो ये टोटल कितने का हो गया? टोटल हो गया 160 का। कैसे? 150 प्लस 10, ठीक है, 150 प्लस 10 रुपये, ये हो गया प्रीमियम। और ये जो एप्लीकेशन है यहाँ पे क्या लिखा है, एप्लीकेशन 50 है, तो एप्लीकेशन में लिख दो 50, 40 अलॉटमेंट पे है, लेकिन इसके अंदर ही प्रीमियम भी है 10 रुपये, तो 40 जो है वो 30 प्लस 10 हो जाएगा, ठीक है। और 30 रुपये फर्स्ट कॉल है, फर्स्ट कॉल 30, तो बचा कितना फाइनल कॉल बताओ जरा, 50 40 70, 50 40 90 और 90 और 3 120, तो ये आ गया 40 रुपये। प्रीमियम तो एक ही जगह है, प्रीमियम का डिस्ट्रीब्यूशन क्या करना है, वो तो अलॉटमेंट पे ही प्रीमियम है
सर अगर पर शेयर का सर प्राइस डेढ़ सौ रुपये होता और ब्रैकेट में इंक्लूडिंग प्रीमियम पाँच रुपये लिखा होता तो सर डेढ़ सौ
इंक्लूडिंग। अच्छा एक सेकंड, क्या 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 पर शेयर एक शेयर डेढ़ सौ का है, इंक्लूडिंग ब्रैकेट में कितना प्रीमियम है,
सर दस रुपये तो सर उसकी
लो हो गया फिर फेस वैल्यू एक सौ चालीस रुपये हो गई, फेस वैल्यू जो है वो एक सौ चालीस रुपये हो गया। और कोई क्वेश्चन क्लास बताओ फटाफट।
सर आप लाइव शेयर्स का दिखा रहे थे मार्केट।
क्लास लाइव शेयर के प्राइस में कल दिखाता हूँ आपको, आप इतना कर लो, नेक्स्ट क्लास में दिखाऊंगा कैसे शेयर का प्राइस जो है वो अप एंड डाउन होता है, ठीक है। अभी आप यहाँ तक कर लो, नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करते हैं।
Thank you.